नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, आने वाले यह जो 24 घंटे हैं, एक बहुत बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। कल का सूरज आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आ रहा है दोस्तों। जब आप इस खुशखबरी को अपनी कानों से सुनेंगे तो आप भी हक्के बक्के रह जाएंगे। परमात्मा की मर्जी के बिना तो एक पत्ता भी नहीं हिलता है, यह बात सभी जानते हैं, लेकिन आज वही परमात्मा आपके जीवन में आपको इतना बड़ा सुख देने वाले हैं। इसके बारे में आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा। वीडियो को अंत तक ध्यान से देखना और एक एक बात को सुनना। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बॉक्स में तीन बार ओम सूर्य देवाय नमः अवश्य ही लिख दीजिएगा। दोस्तों, इन 24 घंटे में जिंदगी का हर एक पन्ना बदलने वाला है और हर पन्ने पर क्या लिखा है, सुख या दुख, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, आप सभी को सिर्फ एक काम करना है कि वीडियो को अंत तक देखना है। कुछ उपाय भी है अंत में। दोस्तों, आपको बता दें, आने वाला समय आपके जीवन में दोस्तों काफी सारे उतार चढ़ाव लेकर आने वाला है। अगले इन 24 घंटों में दोस्तों आप देखोगे कि जो लोग बहुत समय से जीवन में किसी चीज को लेकर परेशान चल रहे थे, किसी बात को लेकर परेशान चल रहे थे, उन जातकों की समस्त परेशानियां अब दोस्तों दूर होने वाली थे, क्योंकि इन 24 घंटे में आपकी कुंडली में बृहस्पति योग का निर्माण हो रहा है, जो आपका जीवन खुशियों से भर देगा। और दोस्तों, आज के दिन आप सभी के लिए उत्साह से भरपूर रहेंगे। घर का माहौल भी काफी खुशनुमा रहने वाला है। ऐसे में दोस्तों, परिवार वालों का साथ आपको भरपूर मिलेगा और आप अपने हर काम में मेहनत कर सकेंगे। आप अपने हर काम में अच्छे से ध्यान लगा पाएंगे। शाम के समय दोस्तों आपको थोड़ा सतर्क रहना होगा, थोड़ा सा जल ग्रहण होगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि शाम के समय में कुछ लोग आपका ध्यान भटका सकते हैं, कुछ लोग आपको गलत मार्ग पर भेजने की कोशिश कर सकते हैं। वे लोग दोस्तों आपकी बदनामी के लिए किसी भी हद तक गिर जाएंगे। ऐसे में दोस्तों, अगले इन 24 दिनों में जितना ज्यादा हो सके अनजान लोगों से बच कर रहे। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, जीवन साथी के साथ आप कहां बाहर डिनर पर जाने का कोई प्लान बना सकते हैं। बहुत समय से दोस्तों आपके और आपके जीवन साथी के बीच काफी ज्यादा लड़ाइयां चल रही थी, काफी ज्यादा गलत फहमी में चल रही थी, जिसके कारण चलते आप दोनों के जीवन में बहुत सी परेशानियां आ गई थीं। लेकिन दोस्तों, अब आपके जीवन की समस्त परेशानियां दूर होंगी। आपकी और आपके जीवन साथी के बीच अंडरस्टैंडिंग बने वाली है। आप दोनों एक दूसरों की बातों को, एक दूसरों की भावनाओं को समझ सकेंगे और सही निर्णय ले सकेंगे। तो हमारी सलाह दोस्तों आप सभी के लिए केवल यही रहेगी कि आप अपने जीवन मोदी के साथ थोड़ा समय अवश्य बताएं, अपने जीवन साथी के साथ थोड़ी बातचीत करें, बैठ करके चीजों को हल करने का यदि आप प्रयास करोगे तो सारी चीज जल्द से जल्द सुलझ जाएगी।
इसीलिए दोस्तों, बंद करके चीजों में सुधार लाने की कोशिश करिए, बैठ करके सारी परेशानियां को दूर करने का प्रयास करिए, वही आप सभी के लिए बेहतर रहेगा। साड़ी दोस्तों, पैसों के मामले में समय बहुत ही खास रहेगा। जी हां दोस्तों, धन संबंधी सभी निर्णय आपको बहुत सोच समझकर लेने होंगे। कहां पर भी पैसा लगाना है, कहां पर भी निवेश करना है, तो बहुत समझदारी और बुद्धिमानी के साथ निर्णय लेना। कुछ दोस्तों, पराई लोगों की बातों में आकर आप अक्सर गलत ले लेते हैं। तो दोस्तों, हमारी यह बात हमेशा याद रखना कि पराई तो हमेशा आपका बड़ा चाहेंगे, कभी भी आपका अच्छा नहीं सोचेंगे, कभी भी आपका भला नहीं सोचेंगे। आपको दोस्तों भलाई का यदि कोई काम करना है, अच्छाई का कोई भी कम करना है, तो अपने समस्त निर्णय, अपने समस्त फैसला अपनों से बात कर कर लेना। पराया से जब भी आप बात कर कर निर्णय लोग, पराई से बात कर कर जब भी आप फैसला लोग, तो हमेशा आपका फैसला गलत होगा। साथ ही दोस्तों, पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, लेकिन दोस्तों पैसा आपके परिवार में आज लगा नहीं वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज के समय में पैसा हर घर की जरूर है, हर व्यक्ति की जरूर है। ऐसे में दोस्तों, पैसों से जुड़े अपने सभी कम सोच समझकर करना, पैसों से जुड़े अपने सभी निर्णय आपको समझदारी से लेने होंगे, क्योंकि पैसा ही दोस्तों आप दोनों के बीच विवाद की जड़ बनेगा तथा भाई भाई के बीच केवल पैसा ही विवाद कर सकता है। इसीलिए धन संबंधी सभी फैसला प्रयास कीजिएगा कि आप समझदारी बुद्धिमानी के साथ ले, किसी प्रकार की कोई जल्दबाजी ना करें, कोई हड़बड़ाहट दिखाएं, अन्यथा दोस्तों बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। वही दोस्तों, आपको बता दें, यदि आप बेरोजगार हैं और खुद के किसी नए व्यापार या फिर किसी नए कारोबार की शुरुआत करना चाहते हैं, करने वाले हैं, तो समय आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। आने वाले अगले दोस्तों इन छह दोनों में आप खुद के व्यापार की या कारोबार की शुरुआत कर सकते हैं। समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है, काफी अच्छे परिणाम आपको हासिल होंगे, मन चाही सफलता मिलने वाली है। आपको बस दोस्तों इतना ध्यान रखना होगा कि किसी के बहकावे में आकर आप कोई भी निर्णय मत लेना, क्योंकि दोस्तों आप जब भी लोगों की बातों में आएंगे, आप जब भी लोगों के खाने में आएंगे, आप हमेशा फंस जाएंगे। इसीलिए अपने निर्णय आपको स्वयं लेने होंगे, अपने फैसला आपको खुद ही लेने होंगे, दूसरों की बातों में आकर नहीं। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, यदि आप नौकरी में बदलाव करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आने वाला यह समय आपके लिए शानदार रहेगा। जी हां दोस्तों, आप कोई नई नौकरी ढूंढ सकते हैं, कोई नई नौकरी आप ज्वाइन कर सकते हैं। काफी अच्छा साथ आपका किस्मत देने वाली है और आप जो भी नई नौकरी ज्वाइन करेंगे उससे आपको बहुत ही अच्छा फल मिलेगा, बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो यदि आप भी दोस्तों अपनी पुरानी नौकरी से काफी परेशान हैं, आप भी पुरानी नौकरी को लेकर काफी चिंतित थे, तो यह समय दोस्तों आपके लिए बहुत उज्जवल, बहुत ही शानदार हर समय साबित होने वाला है।
इस समय में किसी अच्छे पद पर आपकी नई जॉब लग सकती है, आपकी नई नौकरी ग सकती है, जिससे कि काफी अच्छा फल आपको मिलेगा, काफी अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होंगे। दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले अगले यह पांच दिन आपकी जिंदगी में काफी बड़े परिवर्तन लेकर आ रहे हैं। आने वाले इन पांच दिनों में दोस्तों ऐसे ऐसी घटनाएं आपके जीवन में होने वाली हैं जिसे देख करके आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। यानी कि दोस्तों कुछ ऐसी विचित्र घटनाएं होने वाली हैं जिसकी कल्पना आपने शायद कभी सपना में भी नहीं की होगी। आज के वीडियो दोस्तों आपकी जिंदगी में आपको किन किन दुश्मनों से बचाना है उसके बड़े में बताएगी, क्योंकि तो यदि आप व्यापार करते हैं तो आपको बता दें आने वाले अगले या पांच दिन कारोबार के सिलसिले में आपके जीवन में बहुत सारे बदलाव एवं परिवर्तन लेकर आ रहे हैं। यानी कि दोस्तों व्यापार में जो आपके शत्रु है, जो आपके दुश्मन हैं, वे आपके खिलाफ चल चले कि आपके खिलाफ षड्यंत्र रचेंगे और आपको कैसे ना कैसे अपने जाल में फंसाने का पर्यटन कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको अपनी बातों में उलझा करके आपसे कोई गलत कम करवा सकते हैं, आपको अपने झांसे में लेकर के आपका कोई बड़ा भारी नुकसान कर देंगे। तो व्यापार से जुड़ जातकों को इन चीजों से बचाना होगा, इन आदतों से बचाना होगा, क्योंकि मित्रों यह बातें, यह चीज आपका जीवन खराब कर सकती है, आपके जीवन को संकट में डाल सकती है। साथ ही दोस्तों बेरोजगार जातकों के लिए समय काफी अच्छा है, समय काफी शानदार है। जी हां दोस्तों, बहुत समय से आप रोजगार के लिए भटक रहे थे, बहुत समय से आप कम के लिए परेशान चल रहे थे, तो दोस्तों आने वाला या जो वक्त है या जो समय है यह आपके जीवन में परिवर्तन लेगा। जी हां दोस्तों, रोजगार के लिए एक से बढ़कर एक नए नए अवसर आपको मिलेंगे, नए नए मौके आपको मिलेंगे। किसी अच्छे, किसी बड़ी कंपनी की ओर से आपको जब के लिए, नौकरी के लिए बुलावा सकता है। और यकीन मानिएगा दोस्तों, ये जब ये नौकरी आपके लिए शानदार रहेगी, क्योंकि बहुत समय से पैसों की तंगी आपके जीवन में, बहुत ही पैसों समस्याएं आपकी जीवन में बहुत ही, तो दोस्तों आपको काफी ज्यादा दुखों का एवं काफी ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन अब यह परिस्थितियों बदलने वाली है, अब यह स्थितियां बदलने वाली हैं। पैसों का आना जाना अब आपके जीवन में लगा रहेगा, धन आता जाता रहेगा, जिससे कि आपकी तमाम परेशानियां, आपके तमाम दुख दूर होते रहेंगे। आपको दोस्तों बस इतना जान लेना है कि आप अनजान लोगों के इशारों पर नहाना चाहिए। जी हां दोस्तों, कई बार देखा गया है कोई व्यक्ति यदि आपसे दो कर मीठी मीठी बातें कर ले, आपसे दो चार अच्छी अच्छी प्यार भारी बातें क्या कर ले, आप उसके इशारों पर नाचे जाते हैं, आप उसके खाने में फंस जाते हैं, उसकी बातों में आ जाते हैं। तो यह गलती दोस्तों आपको अगले इन पांच दोनों में भूल कर भी नहीं करनी है। कुछ लोग आपको ऐसे अवश्य मिलेंगे जो आपको अपनी दाल में फंसा सकते हैं, जो आपको अपने जहां से मूल जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बहुत ही सटक, बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपकी भलाई तो कोई नहीं चाहता। आपकी बुराई करने वाले आपको हजारों लाखों मिल जाएंगे। आपकी दिल से भलाई कोई नहीं चाहता, दिल से आपका अच्छा कोई नहीं चाहता, आपका बड़ा तो सब करना चाहते हैं। तो ऐसे गुप्त शत्रुओं से, ऐसे छुपी हुए दुश्मनों से आपको बचाना होगा, सावधान रहना होगा, अन्यथा दोस्तों बहुत बड़ी मुसीबत में आप फैंस जाओगे। शादी दोस्तों, नौकरी पेश जातकों के लिए समय बहुत उत्तम है। जी हां दोस्तों, आपकी तरक्की पर आपकी बस अधिकारी विचार कर सकते हैं। बहुत समय से दोस्तों आपकी तरह की रुकी हुई है, बहुत समय से आपका प्रमोशन रुक हुआ है, लेकिन आप परिस्थितियों बदलेगी आपको। दोस्तों इन पांच दोनों में जो कम सौंप जाए, आपको जितनी जिम्मेदारी सौंप जाए, आप उसे कम को पूरे कर्तव्य निष्ठा के साथ निभाना का पर्यटन करना। जी हां दोस्तों, आपको अपने केमोन को टालना नहीं है, अपने केमोन को समय रहते निपटाइए, अच्छे से पूरा करिए, क्योंकि दोस्तों एक बात आप भी जानते हैं कि जिंदगी हर किसी को दूसरा मौका नहीं देती, जिंदगी हर किसी को दूसरा ऑप्शन नहीं देती। इसीलिए जो मौका आपको मिल रहा है, जो अवसर आपको मिल रहा है, आप उसे अपने हाथों से जान मत दीजिए, आप मौका को अपने हाथों से फिसलने मत दीजिए, क्योंकि दोस्तों पता नहीं फिर यह मौका मिले या ना मिले। इसीलिए जो अवसर आपको मिल रहे हैं, जो मौके आपको मिल रहे हैं, आप उनको आप नव अवसरों को दोनों हाथों से अपना लीजिए। वहीं दोस्तों आपको बता दें, पारिवारिक जीवन आपका शानदार रहेगा। जी हां दोस्तों, परिवार वालों के साथ समय बहुत अच्छे से भटकने वाला है। परिवार वालों का साथ प्रकार एवं उनका हाल चल जानकर उनके साथ समय बिताकर आपकी मां को भी बहुत खुशी, बहुत प्रसन्नता महसूस होगी, जिससे कि दोस्तों आपके तमाम कष्ट मिटाने वाले हैं। तो पारिवारिक जीवन दोस्तों आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है। परिवार वालों के साथ आपको बैठकर थोड़ा समय व्यतीत करना चाहिए, परिवार वालों के साथ बैठकर थोड़ी बातचीत करिए, इससे दोस्तों आपका एवं उनका दोनों का मन हल्का होगा, आपके और उनके बीच एकता बने लगेगी। और दोस्तों आपको बता दें, निवेश करने के लिए कुछ लोग आने वाले पास दोनों में आपको भड़का सकते हैं, आपसे किसी एक गलत जगह मेस कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों निवेश को लेकर आपको बहुत सावधान रहना होगा। यदि दोस्तों कोई व्यक्ति आपसे जबरदस्ती कहानी निवेश कराए, कोई व्यक्ति आपको कहे कि यहां पैसा लगा दे, यहां से बहुत लाभ है, यहां निवेश कर दो, यहां पैसा ही पैसा है, तो आपको दोस्तों आसानी से किसी की बातों में फंसना नहीं है, उलझना नहीं है, अन्यथा बड़े संकट में आप उलझा सकते हो। आपको अपनी सूझबूझ कायम रखना है, बुद्धिमानी के साथ अंडा लेना है तो समझकर फैसला लेना है, क्योंकि दोस्तों आपकी जो छोटी छोटी चीज है, आपकी जो छोटी छोटी कामयाबी है, वो दोस्तों आपके जीवन को आगे ले जाएगी, वो आपकी सफलता को तय करेगी। इसलिए अपने छोटे छोटे लक्ष्य बनाया। जीवन में दोस्तों आप सारे काम एक साथ नहीं कर सकते, छोटे छोटे लक्ष्य आपको बनाने होंगे, छोटे छोटे लक्षण पर कम करना होगा, मेहनत करनी होगी, तब जाकर आप जीवन में कुछ अच्छा कर सकेंगे, तब जाकर आप जीवन में कुछ बड़ा कर सकेंगे। इसीलिए दोस्तों छोटे छोटे लक्ष्य अपने बना लीजिए, छोटे छोटे लक्ष्य पर मेहनत करना शुरू करिए, प्रारंभ करिए। एक दिन ऐसा अवश्य आएगा, एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब आपके तमाम सपना सरकार हो जाएंगे, आपकी तमाम इच्छाएं पूरी हो जाएंगी और आपके मां में जो जो दुविधा है, आपके मन में जो जो प्रश्न है, जो जो परेशानियां हैं, वह सब दूर होगी। तो आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के लिए आज से कुछ कमजोर रहने वाला है, क्योंकि आपको कोई सर्दी, खांसी, जुकाम आदि जैसी समस्या हो सकती है। अविवाहित जातकों के लिए उत्तम विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी और व्यवसाय में आप यदि कोई बदलाव करेंगे। किसी प्रॉपर्टी की डील आप पार्टनरशिप में ना करें, नहीं तो उसमें आपको कोई धोखा दे सकता है। आज का दिन बिजनेस कर रहे लोगों के लिए उतार चढ़ाव भरा रहेगा। परिवार में मित्रों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। यदि आपने किसी बड़े काम को करने का विचार बनाया है तो उसमें आप अपने माता पिता से सलाह मशवरा करके आगे बढ़ें। परिवार में किसी पूजा पाठ व भजन कीर्तन आदि का आयोजन होने से परिजनों आना जाना लगा रहेगा। आपकी किसी मन की इच्छा की पूर्ति होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। परिवार में यदि किसी सदस्य के विवाह में कोई बाधा आ रही थी तो वह दूर होगी। आज का दिन आपके लिए कोई बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाला है। परिवार में यदि कुछ परेशानियां लंबे समय से चली आ रही थीं तो वह दूर होगी। व्यवसाय में आपको छुटपुट लाभ के अवसरों पर भी ध्यान देना होगा, तभी आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर पाएंगे। आप किसी से किए हुए वादे को पूरा करें, नहीं तो वह आपसे नाराज हो सकते हैं। यदि आपने किसी से धन उधार लिया था तो उसे भी आप काफी हद तक उतारने में सफल रहेंगे। विद्यार्थियों को शिक्षा में आ रही समस्याओं को लेकर अपने सीनियर से बातचीत करनी होगी। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आपको किसी पुराने वाद विवाद को दूर करने की कोशिश करनी होगी, जिससे परिवार में एकता बनी रहेगी। रक्त संबंधी रिश्तों पर आपका पूरा जोर रहेगा। प्रतिस्पर्धा का भाव आपके मन में बना रहेगा। पैतृक संपत्ति संबंधित मामले में आप वरिष्ठ सदस्यों की सलाह पर चलेंगे तो आपको अच्छा लाभ अवश्य मिलेगा। आपकी सुख सुविधाओं की वस्तुओं की खरीदारी पर आप अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। आपको इधर उधर की बातों पर ध्यान देने से बचना होगा। आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा रहेगा। आप अपने से ज्यादा औरों के कामों को पूरा करने में भाग दौड़ में लगे रहेंगे। आप अपने बाकी कामों पर ध्यान नहीं देंगे जो आपके लिए समस्या लेकर आएंगे।
आपको सिर दर्द, बदन दर्द आदि जैसे समस्या हो सकती है। आप खुद एक नई पहचान बनाएंगे। जीवन साथी के साथ मिलकर आप संतान के भविष्य के लिए कुछ प्लानिंग कर सकते हैं। यदि आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं तो वह आपके लिए लाभदायक रहेगी। आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। आपको अपने कामों में बदलाव करने से बचना होगा। किसी की दी गई सलाह पर बहुत ही सोच विचार कर चले। किसी संपत्ति संबंधित मामले में आपको झूठा साबित किया जा सकता है। राजनीतिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को उनके कुछ कामों के पूरा न होने के कारण असुविधा होगी, जिसके कारण उन्हें समस्या होगी। आज का दिन आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ बिताएंगे, जिससे आपके पारिवारिक एकता भी बढ़ेगी। लेकिन यदि आज परिवार के किसी सदस्य को कोई स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या चल रही है तो आज उसके कष्टों में वृद्धि हो सकती है, जिसके कारण आप परेशान भी रहेंगे। यदि ऐसा हो तो डॉक्टरी परामर्श अवश्य लें। आज आपको नौकरी में अपने अधिकारियों से किसी बहसबाजी में नहीं पड़ना है। यदि ऐसा किया तो वह आपकी तरक्की में बाधा बन सकते हैं। सायंकाल का समय। आज आप किसी धार्मिक आयोजन में सम्मिलित हो सकते हैं। आज मूवी देखने और मस्ती करने का दिन है। रिश्तों में सकारात्मकता दिखेगी। अपने पार्टनर के साथ यात्रा पर जा सकते हैं। आज के दिन धन लाभ हो सकता है। अपने मित्र पर ज्यादा खर्च करेंगे। आज आप किसी बात को लेकर उलझन में रहेंगे। महिलाओं के मन में कुछ नया करने की इच्छा जागृत होगी। घर के बड़ों से धन की प्राप्ति होगी। अपना पैसा किसी धार्मिक काम में लगाएंगे तो पारिवारिक खुशी मिलेगी। जरूरी कार्यों में जीवन साथी का योगदान कारगर साबित होगा। इस राशि वाले छात्र नौकरी के आवेदन फॉर्म भरना चाह रहे हैं तो दिन शुभ है। घर से बाहर निकलने पर सावधानी पूर्वक वाहनों का प्रयोग करें। घर परिवार से तो विवाह के लिए हरा सिग्नल मिल जाएगा, परंतु हो सकता है लव पार्टनर आखिरी समय पर मुकर जाए। रोमांटिक लाइफ में आज उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। प्रेमियों की मन की इच्छा पूरी नहीं होगी। आज का दिन आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। आज आप यदि किसी बात को करेंगे तो वह बात सुनकर आपका कोई मित्र आपसे नाराज हो सकता है, इसलिए आज यदि आप किसी से कोई बातचीत करें तो उसमें वाणी पर नियंत्रण अवश्य रखें। ससुराल पक्ष भी से भी आज आपको धन मिलता दिख रहा है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूती मिलेगी। आज आप अपने जीवन साथी के लिए कोई उपहार खरीद सकते हैं, लेकिन आपको उसमें अपनी आय को ध्यान में रखकर ही व्यय करना होगा। रोमांटिक लाइफ काफी उत्साहजनक है, लेकिन लव मैरिज को इच्छुक लव बर्ड्स के लिए दिन आशाजनक रहेगा। कुछ नया कहने या करने को मन कर सकता है, लेकिन आप शर्म या असहजता की वजह से ऐसा नहीं कर पाएंगे। बच्चों का परीक्षा में रिजल्ट अच्छा आएगा। आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। नई योजनाएं शुरू करने के लिए दिन अच्छा है। आज आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। नौकरी करने वाले लोगों को सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा।
नए मौके को हाथ से न जाने दें। लव मेट्स के लिए दिन काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। घर पर आपके विवाह की बात होगी। वैवाहिक जीवन में बदलाव आएगा। व्यापार में लाभ, साथ ही व्यवसाय में तरक्की हो सकती है, जो आपके परिवार में खुशियां लाएंगी। लव रिलेशन विवाह में बदल सकता है। भाई से अगर आपका किसी वजह से झगड़ा हो गया था तो आज उसके भी खत्म होने की संभावना है। आपके विवाह भाव का स्वामी जीवन में नए प्रपोजल ला सकता है। यह कार्य और प्रेम दोनों प्रकार के हो सकते हैं।